नमस्कार सभी को, मैं Ajay Solanki स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiksha Sagar में। जल्दी से आ जाएं सभी लोग, फिर शुरू करेंगे अपनी आज की क्लास को। और एक बार देखें कि आपको दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा है। हाँ जी ठीक है, क्लियर है, सब कुछ क्लियर है। चलिए जी ठीक है, तो जल्दी से आ जाएं, शुरू करेंगे अपने आज के क्वेश्चंस को। और ये सारे क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं, यूपी टेट या रीट दोनों के लिए ही ये जो क्लास है ये फ़ायदेमंद होगी। जितने भी क्वेश्चंस हैं वो क्योंकि आपके प्रीवियस ईयर से लिए गए हैं, इस वजह से आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग इन सभी प्रीवियस ईयर को करते हैं तो कुल मिला के ये मानो कि आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि आपके सामने जो एग्ज़ाम आने वाला है वो किस लेवल का आने वाला है और आपके सिलेबस में जो चीज़ें डिस्कस की गई थी वो किस प्रकार से आप लोगों से पूछी जाएंगी। ये सारी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। हर रोज़ हमारा समय आठ बजे का है, कुछ पाँच सात मिनट आगे पीछे हो जाता है, वो थोड़ा सा एडजस्ट करें और आपको इंतज़ार ना करना पड़े उसके लिए आप एक बहुत ही छोटा सा और बहुत ही आसान सा काम कर सकते हो। टेलीग्राम आपको लिंक मिल जाएगा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां जाके आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं लगते, तो इस वजह से करने में कोई हर्ज भी नहीं है। तो वहां जाके आप ज्वाइन करेंगे तो आपको हर रोज़ नोटिफिकेशन मिलेगा जब भी क्लास शुरू होगी। अगर क्लास आठ बज के पाँच मिनट पे शुरू है तो आपको पाँच मिनट पे ही नोटिफिकेशन आएगा। अगर आठ दस पे शुरू है तो आपको दस मिनट पे ही नोटिफिकेशन आएगा, आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। सिंपल सी बात है। ठीक, तो जल्दी से बताएं भाई, ऑडियो वीडियो आपको सब कुछ क्लियर है क्या? सबसे पहले आई हैं भैया आज दिव्या तिवारी, राखी धीमन, नीता पाठक, राखी चंद्रा, साधना, उषा रानी। चलिए जल्दी से आ जाएं सभी लोग, उसके बाद शुरू करेंगे अपनी आज की क्लास को। शुरू कर ही देते हैं, बाकी जितने भी लोग हैं वो आ जाएंगे धीरे धीरे। तो आप लोगों के सामने सबसे पहला प्रश्न ये है, कलर चेंज कर लेते हैं मार्कर का। हाँ जी, सबसे पहला प्रश्न, घास भूमि क्षेत्र के पारि, पारितंत्र की खाद्य श्रृंखला में सबसे उच्च स्तर के उपभोक्ता कौन से होते हैं? मतलब कि फूड चेन में कौन सी फूड चेन में, ग्रासलैंड की फूड चेन में आ, आपको सबसे ऊपर जो टॉप कंज्यूमर है वो कौन से देखने को मिलेंगे? हर्बीवोर, कार्निवोर, बैक्टीरिया या फिर कार्निवोर हर्बीवोर, दोनों में से कोई भी। शाकाहारी, मांसाहारी, जीवाणु या फिर मांसाहारी शाकाहारी में से कोई भी। जल्दी से बताएं और कोशिश करें, क्योंकि आप लोग ईमानदारी से खुद अपनी तैयारी कर रहे हो, इस वजह से सिर्फ ऑप्शन को टिक ना करते हुए उसके साथ साथ ये भी बताएं कि आप शाकाहारी कह रहे हैं तो कौन से जानवर शाकाहारी में आते हैं, अगर मांसाहारी कह रहे हैं तो कौन से मांसाहारी में आते हैं, जीवाणु कह रहे हैं तो कौन से जीवाणु आते हैं, और अगर ये ऑप्शन चूज करते हैं तो दोनों का एक एक एग्जाम्पल। जल्दी से बताएं।
ठीक है भाई, राखी चंद्रा कहती हैं इसका आंसर होना चाहिए हर्बीवोर। मोहित कुमार का कहना है थर्ड ऑप्शन। ठीक है जी, जल्दी से बताएं, सभी बताएं, उसके बाद फिर मैं फाइनल आंसर बताता हूं, थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करूंगा कि क्या और क्यों और कौन, तीनों चीजें आपको बताऊंगा। ठीक है भाई, मिला जुला आंसर है वैसे तो आप लोगों का। अब मेरी बात सुनो कि होना क्या चाहिए। सबसे पहली बात क्या आती है, घास भूमि की जब बात की जाएगी तो इसमें किस प्रकार के आप लोगों को जानवर देखने को मिल सकते हैं, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए। ग्रासलैंड मतलब घास भूमि, इसमें क्या रहेगा, क्योंकि घास है इस वजह से चारण वाले ज्यादा होंगे। चारण मतलब ग्रेजिंग एनिमल्स ज्यादा होंगे। ग्रेजिंग एनिमल कौन सा होता है, आ, आप हिरण मान सकते हैं, आप जेब्रा मान सकते हैं, ठीक, आप भैंस या भैंसा जो भी आप बोलोगे वो मान सकते हैं। तो ये जो है ये क्या है, चारण श्रृंखला वाले। इसके अलावा अब क्योंकि ये जानवर है तो इनको खाने वाले भी जानवर इनके साथ साथ ही होते हैं, जैसे या तो चीता होगा, या तो बाघ होगा, या तो शेर होगा, इनमें से कोई ना कोई जरूर होगा। ठीक, अच्छा अब ये बताइए कि अगर ये जानवर हैं तो इनमें से शीर्ष उपभोक्ता कौन सा होगा? शीर्ष उपभोक्ता किसको कहते हैं? जैसे सबसे पहले पौधा, पौधे को किसने खाया? हिरण ने। हिरण को किसने खाया? शेर ने। तो टॉप कंज्यूमर कौन सा हो गया? शेर। ठीक, तो अब इस हिसाब से अगर देखा जाए तो घास भूमि में सबसे ऊपर टॉप मोस्ट पर अगर देखा जाएगा तो कौन हो सकता है? मांसाहारी हो सकता है। अब मांसाहारी यहां भी है और मांसाहारी यहां भी है, इसमें हमें ऑप्शन ज्यादा मिल जाते हैं, इस वजह से हम इसको टिक कर सकते हैं। ठीक, अगर इसमें क्या होता, मांसाहारी और शाकाहारी इस प्रकार से होता, दोनों में से एक चुनना होता, और मतलब हिंदी वाला नहीं इंग्लिश वाला, तो अगर दोनों में से एक चुनना होता तो हम मांसाहारी को चुनते, पर क्योंकि हमें एक ही ऑप्शन में दोनों मिले हुए हैं तो इस वजह से हम इसको टिक कर सकते हैं। आई बात समझ में? मतलब टॉप कंज्यूमर तो यही है, किसी भी हाल में ये तो नहीं हो सकते, ये तो असंभव है, क्योंकि घास भूमि में ये होंगे तो ये भी होंगे और ये इनको खाएंगे ही खाएंगे, तो टॉप पर तो ही नहीं आना है। लेकिन इनके साथ हमें इसका भी ऑप्शन मिला हुआ है, इस वजह से हम फोर्थ ऑप्शन को टिक कर देंगे। आई बात समझ में? अगर आई तो जल्दी से यस बोलो, जल्दी से बताएं। अगर ये बात आपको समझ में आई है तो यस टाइप करें, फिर उसके बाद बढ़ेंगे आगे। दुनिया में ऐसी कोई भी घास भूमि नहीं है जहां ये तीन हो लेकिन ये तीन ना हो, ऐसा कोई भी मैदान नहीं है घास का, ये बात आप लोग याद रखें। ठीक, चलिए जी, बढ़िया बात, काफी लोगों ने बोल दिया है कि समझ में आ गया है, तो आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है भाई ये आप लोगों के सामने, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? पश्चिम बंगाल में, गुजरात में, राजस्थान में या असम में? जल्दी से बताएं। और अगर आप इनमें से किसी का भी नाम लेते हैं तो कोशिश करें कि जिला भी साथ में बताएं, स्टेट के साथ डिस्ट्रिक्ट भी बताएं, और आप लोग महान बन जाओगे अगर आप लोगों ने ये भी साथ साथ बता दिया कि सरिस्का में किसको संरक्षण दिया गया है। तो इस वजह से अपनी महानता का परिचय दें और तीनों बातें साथ साथ बताएं, राज्य भी बताएं, जिला भी बताएं और संरक्षित जो प्रजाति है वो भी बताएं। जल्दी से, आपके कमेंट्स पर भाई नजर रहेगी मेरी। देखो कहने के बाद भी, कहने के बाद भी ऐसे फॉर्मेलिटी में ऐसे फिसलते हुए से भाग जाते हैं आगे। सर ये आंसर है, सी ऑप्शन है जी, हमने बता दिया। अब देखो आपने प्रश्न पूछा था, हमने ये बता दिया, हम ठीक हो गए। फॉर्मेलिटी मत निभाओ, जो कहता हूं उसको थोड़ा सा फॉलो करो। अब जैसे मान लो कि आपके प्रीवियस ईयर में तो खाली यही प्रश्न है, अब ऐसा जरूरी थोड़ी ना है कि जो अब आपसे पूछा जाएगा वो यही पूछा जाएगा, इसके अलावा कोई नहीं पूछा जाएगा, लेकिन इस टॉपिक से रिलेटेड पूछा जा सकता है। तो इस वजह से ये जो एक क्वेश्चन है, इससे जुड़े हुए जो और क्वेश्चन बन सकते हैं उनको लगे हाथ सॉल्व करना भी हमारी ही जिम्मेदारी है। ठीक, अब जल्दी से बताएं भाई, इसमें कुसुम कुमारी का भाई सबसे पहला आंसर दिखाई दिया है मुझे, बिल्कुल सही आंसर, कि सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान जो है वो राजस्थान में है, राजस्थान में है, अलवर में है और टाइगर को संरक्षण दिया गया है। ठीक, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान के अलवर जिले में है और उसमें बाघ को संरक्षण दिया गया है। ये एक टाइगर रिजर्व है। ठीक, चलिए जी, बढ़िया बात। इस तरीके से फॉलो करो बातों को ताकि आपकी तैयारी कम समय में ज्यादा अच्छी हो जाए। चलो एक और प्रश्न आप लोगों के सामने, एगमार्क का संबंध किससे है? एगमार्क इज रिलेटेड विद गुणवत्ता से, पैकेजिंग से, संसाधन से या उत्पादन से? बताओ जल्दी से, किससे संबंधित है, जल्दी से बताएं। प्रशंसा कुमारी का भी भाई सही आंसर, बहुत बढ़िया। साधना जदायु कहती हैं कि अलवर, लेकिन पक्का नहीं पता। चलो कोई बात नहीं, अलवर ही सही था। स्नेहा ने भी बाद में सही आंसर दे दिया, काफी लोगों ने सही आंसर दिया, बढ़िया बात है, लेकिन थोड़ा सा लेट हो गए। चलो जल्दी से बताओ, एगमार्क का संबंध किससे है? और लगे हाथ अगर ये बता दोगे कि एगमार्क किन प्रोडक्ट्स को दिया जाता है तो और बढ़िया रहेगा आपके लिए। जल्दी से बताओ, वरना मैं तो बताऊंगा ही आपको।
ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। काफी लोग कह रहे हैं कि क्वालिटी से संबंधित है, बहुत बढ़िया। फोर्थ आंसर किसने बताया? कुसुम कुमारी ने। कुसुम जी यहां आप गलत हो गए हो, उत्पादन से संबंधित नहीं होता है, उत्पादन से संबंधित नहीं होता है, ये होता है गुणवत्ता से। किन चीजों की गुणवत्ता से वो सुन लो। एगमार्क जो है उसमें क्या लिखा हुआ है आगे, ये लिखा हुआ है एग मार्क। तो इससे क्या है, एग का मतलब होता है एग्रीकल्चर और मार्क का मतलब होता है उन एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स को की गुणवत्ता को मार्क देना या आ, उनको सत्यापित करना या सर्टिफाई करना जो खाने के नजरिए से बिल्कुल सही है, गुणवत्ता के नजरिए से बिल्कुल सही है। मतलब कृषि से संबंधित उन उत्पादों की गुणवत्ता को सर्टिफाई करना जो अच्छे हैं, ये एगमार्क का काम होता है। ठीक, भारत सरकार की तरफ से ये दिया जाता है, एगमार्क का जो चिन्ह होता है वो दिया जाता है सिर्फ उन्हीं कृषि संबंधित चीजों को जो अच्छी होती हैं, जिनकी गुणवत्ता अच्छी होती है। आगे बढ़ जाते हैं भाई, नेक्स्ट है आर्सेनिक द्वारा जल प्रदूषित सर्वाधिक जो प्रदेश है वो कौन सा है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार या पश्चिम बंगाल? जल्दी से बताएं। आर्सेनिक से पोल्यूटेड सबसे ज्यादा जो राज्य है हमारा वो कौन सा है? यूपी, एमपी, बिहार या फिर पश्चिम बंगाल? जल्दी से बताएं, बहुत जल्दी से बताएं भाई। राखी धीमन ने कहा खाद्य पदार्थ। खाद्य पदार्थ तो एक कैटेगरी है, ठीक है, लेकिन एग्जैक्ट कौन से खाद्य पदार्थ, कृषि से संबंधित खाद्य पदार्थों को एगमार्क दिया जाता है। ठीक, जल्दी से बताओ भाई, जल्दी से बताओ कौन सा ऑप्शन होना चाहिए। सबसे पहले आंसर बताया है मोहित कुमार ने, उसके बाद ठीक है भाई काफी लोग कह रहे हैं कि इसका आंसर होना चाहिए पश्चिम बंगाल। बहुत बढ़िया। साधना ने इसका आंसर दिया है फर्स्ट। फर्स्ट नहीं होगा साधना जी, आ, ऐसा लगता है कि शायद आप ज़्यादा समय से नहीं जुड़े हुए हैं या आपकी प्रैक्टिस ज़्यादा समय से नहीं हो रही है, तो थोड़ा सा अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करो, वापस से फॉर्म में आओ, अपना रिवीजन करो ताकि आप लोग ठीक तरीके से उत्तर दे पाओ इनके। तो आर्सेनिक कहाँ ज़्यादा पोल्यूशन देखने को मिलता है? आर्सेनिक पोल्यूशन ज़्यादा देखने को मिलता है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, अच्छा इसके अलावा आप लोगों से और क्या क्या पूछा जाता है? इसके अलावा और पूछा जाता है आप लोगों से कैडमियम पोल्यूशन, और आप लोगों से पूछा जाता है मर्क्यूरी पोल्यूशन। मर्क्यूरी पोल्यूशन से कौन सी बीमारी होती है, कैडमियम पोल्यूशन से कौन सी बीमारी होती है, आर्सेनिक पोल्यूशन से कौन सी बीमारी होती है। तीनों को साइड में लिख के आंसर ढूंढ लेना, इनका इंपॉर्टेंट है। ठीक, आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, दूध से दही बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण, आसवन, किण्वन या स्टेरिलाइजेशन? बताएं जल्दी से। दूध से दही बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? और इसके साथ ही साथ आप लोग ये भी बताना दही से दूध बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। पहले क्या बताना है? पहले बताना है दूध से दही बनने की प्रक्रिया और फिर बताना है दही से दूध बनने की प्रक्रिया। बताओ जल्दी से, और जिसको ना पता हो वो साफ साफ बता देना। आर्सेनिक क्या होता है? आर्सेनिक जिस तरीके से नॉर्मल हमारे मेटल्स होते हैं उसी टाइप से आप मान सकते हो, बस ये है कि एक ऐसा तत्व है जो हमारे शरीर को नहीं चाहिए होता, ठीक है, लेकिन अगर हमारे शरीर में वो एंटर कर जाए तो फिर क्या होता है कि हमें हमारे शरीर में बीमारियां पैदा होने लग जाती हैं। जैसे मान लो कि हमें आयरन की ज़रूरत होती है थोड़ी सी मात्रा में, लेकिन मर्क्यूरी की ज़रूरत नहीं होती, पर फिर भी कोई हमारे शरीर में मर्क्यूरी डाल दे तो हमारे शरीर के लिए वो क्या है? वो एक अवांछनीय चीज़ है, मतलब अनवांटेड चीज़ है एक, ठीक। तो कुल मिला के आप इस तरीके से बोल सकते हो कि आर्सेनिक हमारे शरीर के लिए एक अनवांटेड चीज़ है जो पोल्यूशन के जरिए गलती से हमारे शरीर में आ गई। वैसे ये चीज़ें पता है किन लोगों को ज़्यादा होती हैं? जो लोग आ, किसी भी इंडस्ट्रियल एरिया के पास रहते हों, आ, या फिर मान लो कि जो समुद्री खाना खाते हैं ना। अब क्या हुआ कि कोई भी इंडस्ट्रियल एरिया है वो अपना जो भी वेस्ट होगा उसे नदी में या आसपास के समुद्र में छोड़ देगा, तो उसकी जो एक्वेटिक लाइफ होती है, जो वहाँ जलीय जंतु होते हैं, वो उस पानी का सेवन करते हैं और उसकी वजह से क्या होता है कि वो जो तत्व होते हैं वो उनके शरीर में चले जाते हैं। अब ठीक है वो उनके शरीर में चले गए, उनको उतना ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा, लेकिन पॉइजन का रूल आपको याद है ना, वापस से आपको याद दिला दूं। जैसे एनर्जी के रूल में क्या होता है कि जब आप आगे जाते हो तो एनर्जी क्या होती है, घटती है। तो पॉइजन में उल्टा होता है, आर्सेनिक हमारे लिए पॉइजन की तरह ही मानो, ये उल्टा होगा। जब एक्वेटिक एनिमल से हम लेंगे तो ये हमारे शरीर पे उनसे ज्यादा प्रभाव डालेगा, ठीक। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो इसे। जल्दी से बताएं भाई, जल्दी से बताएं। ठीक है भाई, फर्मेंटेशन काफी लोगों ने आंसर दिया, लेकिन भाई किसी ने यह नहीं बताया कि दही से दूध बनने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। ये तो आपने इसका आंसर दे दिया कि दूध से दही बनने को क्या कहते हैं। वैसे दही से दूध बना नहीं सकते। ये क्या होता है, ये दो तरीके से के रिएक्शन होते हैं, एक होता है रिवर्सिबल रिएक्शन, एक होता है इरिवर्सिबल रिएक्शन। मतलब कि रिवर्सिबल रिएक्शन होता है कि आप क्या कर सकते हो, आप उससे आगे भी जा सकते हो, उससे पीछे भी आ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने पानी से बर्फ बना दी है तो आप बर्फ को पिघला के वापस पानी भी बना सकते हो। तो ये क्या है, ये रिवर्सिबल रिएक्शन होते हैं, आप आगे जाओगे फिर वापस आ जाओगे। लेकिन अब आपने अगर दूध से दही बना दी है तो आप वापस से दूध नहीं बना सकते। ये क्या है, ये होता है इरिवर्सिबल रिएक्शन, मतलब इसमें वापस नहीं जा सकते आप, ठीक है।
चलिए जी ठीक है, तो कुल मिला के आपको आंसर पता था, आंसर क्या था? किण्वन, फर्मेंटेशन। ठीक, आगे बढ़ते हैं। फर्मेंटेशन से ही मतलब ये बनी है, दही बनी है, और इसी से किण्वन से ही, फर्मेंटेशन से ही शराब भी बनती है। ठीक, चलो और आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्रुव तारा, पोल स्टार। ध्रुव तारा मतलब पोल स्टार किसे कहा जाता है? उत्तरी तारे को, दक्षिणी तारे को, पूर्वी तारे को या पश्चिमी तारे को? जल्दी से बताओ, बहुत जल्दी से बताओ भाई। इंग्लिश भी स्टार्ट कर दूं, इंग्लिश भी स्टार्ट कर दूं। इंग्लिश का तो मैंने नहीं सोचा था, मैंने मैथ्स और सीडीपी का सोचा था, बाकी देखते हैं। जल्दी से बताएं भाई, जल्दी से बताएं। <laughs> मोहित कुमार कहते हैं दही से दूध बनाना डाटा इनएडिक्वेट। हाँ ये भी कह सकते हो भाई, ठीक है, जल्दी से बताओ अब। काफी लोग कह रहे हैं भाई इसका आंसर होना चाहिए ए, मतलब उत्तरी ध्रुव तारा, बिल्कुल सही बात। अच्छा, इसकी एक और पहचान भी होती है, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं। कॉन्स्टलेशन को आप जानते होंगे, तारामंडल जिसे कहते हैं। तारामंडल में एक तारामंडल होता है जिसका नाम होता है सप्तऋषि। क्या होता है? सप्तऋषि। तो ये जो सप्तऋषि होता है ये किस प्रकार से होता है? ये होता है चम्मच के प्रकार से, इस प्रकार से। अगर आप इसको ज्वाइन करोगे तो ये कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक, इस प्रकार से बनेगा। अब इसी के डायरेक्शन में आगे चलकर जो तारा आपको दिखाई देगा वही यहां पर ध्रुव तारा होगा, और ये डायरेक्शन जो होगी ये नॉर्थ डायरेक्शन मानी जाएगी। एकमात्र तारा यही ऐसा होता है जो कभी अपनी दिशाओं को नहीं बदल, मतलब अपनी जगह को नहीं बदलता। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये तारा क्या होता है, पृथ्वी की एक्सिस के साथ होता है। ठीक, एक्सिस किसे कहते हैं उम्मीद करता हूं आपको पता ही होगा। ये हमारी पृथ्वी है, ये इस एक्सिस पे घूमती है, तो इस तरफ जो है ये होगा हमारा ध्रुव तारा, मतलब पोल स्टार हम इसे बोल सकते हैं। ठीक, अच्छा और आगे बढ़, बाकी जो जितने भी कॉन्स्टलेशन होते हैं, बाकी जितने भी तारे होते हैं वो हमें आज किसी और दिशा में दिखाई देंगे, कल किसी और दिशा में दिखाई देंगे। इसके अलावा कुछ तारे ऐसे होते हैं, कुछ तारामंडल ऐसे होते हैं जो हमें सिर्फ नॉर्थ हेमिस्फीयर से दिखाई देंगे, साउथ से नहीं दिखाई देंगे। और कुछ ऐसे तारामंडल होते हैं जो सिर्फ साउथ से दिखाई देंगे, नॉर्थ से दिखाई नहीं देंगे। ठीक, लेकिन सिर्फ ये पोल स्टार ऐसा होता है जो अपनी जगह को फिक्स बनाए रखता है। तो आंसर वही मैंने आपको बता दिया है, आंसर है उत्तरी ध्रुव तारा या उत्तरी तारा। आगे बढ़ते हैं। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब प्रारंभ किया गया था? जल्दी से बताओ भाई। उन्नीस सौ बहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ पचासी, कब शुरू किया था? जल्दी बताओ।
हाँ जी बिल्कुल सही बात है भाई, बिल्कुल सही बात है। जो सप्तऋषि है वो भी नॉर्थ हेमिस्फीयर में दिखाई देता है, मतलब उत्तरी क्या होता है, उत्तरी गोलार्ध में दिखाई देता है, और जो पोल स्टार है वो भी उत्तरी गोलार्ध में दिखाई देता है। जल्दी से बताएं सर, स्टार भी अपनी एक्सिस पे घूमते हैं क्या? आ, नहीं, देखो जो स्टार्स होते हैं ना, इनकी रोटेशन के या रिवोल्यूशन के बारे में हम कुछ नहीं कहते हैं, क्योंकि ये असल में होते क्या हैं, ये गैस के गोले होते हैं, तो इनकी कोई भी गति हम कैसे मान सकते हैं जबकि ये एक गैस है। हम किसको मानते हैं, हम मानते हैं कोई ठोस चीज, जैसे प्लेनेट है। प्लेनेट जो है ये क्या है, ये आप एक पत्थर का टुकड़ा मान सकते हो, मिट्टी का टुकड़ा मान सकते हो, जो मर्जी मानो। तो ऐसी सॉलिड चीज जो होती है उसको, उसका घूमना हम नोटिस कर सकते हैं, लेकिन गैस का घूमना कैसे ही नोटिस कर लेंगे। उसमें खाली हम फ्यूजन और फिजन को आ, क्या कर सकते हैं, नोटिस कर सकते हैं, बाकी उनकी रोटेशन को नहीं कर सकते। ठीक है भाई, काफी लोग कह रहे हैं कि 1973 और वीएसआर ने कहा 72 और राखी चंद्रा ने भी कहा 72। काफी लोग कह रहे हैं 72, कुछ लोग कह रहे हैं 73। बाकी भाई इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा 73। अगर किसी को भी डाउट हो तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग गूगल करके देख सकते हैं। ठीक है, सिंपल सा जो क्वेश्चन है, इसके लिए कोई ज्यादा हम लोगों को एक्सप्लेनेशन की जरूरत है नहीं, इसलिए आगे बढ़ जाते हैं। बताओ फूलों की घाटी कहां पर है, वैली ऑफ फ्लावर्स कहां है, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, सिक्किम में या उत्तराखंड में? जल्दी से बताएं, बहुत जल्दी से बताएं। मोहित कुमार ने भाई बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर दिया है, बहुत बढ़िया भाई। ऐसा तो नहीं है कि मैं ये नाम पहली बार देख रहा हूं, पर जो भी है इंप्रेस तो किया है। प्रोजेक्ट टाइगर जो है वो 73 में लॉन्च किया गया था और वाइल्ड लाइफ एक्ट जो था वो 72 में लॉन्च किया गया था। ठीक है भाई, काफी लोग कह रहे हैं कि उत्तराखंड इसका सही आंसर होगा, बहुत बढ़िया। ऑलमोस्ट सभी ने डी आंसर दिया है, लेकिन शिवम कुमार ने आंसर दिया है सी। सी आंसर नहीं हो सकता, इसका आंसर होगा डी, मतलब उत्तराखंड। उत्तराखंड में फूलों की घाटी है, बहुत बढ़िया जगह है, आप जाके देखोगे तो मजा ही आ जाएगा। आ, बाकी जैसे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ये कोशिश करते हैं दिल्ली में या मैदानी क्षेत्रों में कि आ, हम परेशान हैं धूल से, लेकिन जैसे आप यहाँ उत्तराखंड में वैली ऑफ फ्लावर्स में जाओगे तो यहाँ भी अगर आप ज़्यादा समय तक रहते हो तो भी आपको पोल्यूशन की दिक्कत होगी। अब आप कहोगे सर वैली ऑफ फ्लावर्स में किस चीज़ का पोल्यूशन हो गया, वहाँ कौन सी फैक्ट्री है, वहाँ कौन सी गाड़ियाँ घूमती हैं और वहाँ कौन सी धूल है। तो पोल्यूशन जो होता है वो अलग अलग प्रकार का होता है। जैसे हम पार्टिकल का पोल्यूशन अगर माने दिल्ली में, यूपी में, हरियाणा में किसका पोल्यूशन मान सकते हैं? हम मान सकते हैं धुएं का पोल्यूशन मान सकते हैं हम, ठीक है, धूल का पोल्यूशन मान सकते हैं। लेकिन फूलों की घाटी में अगर आप जाके ऑब्जर्व करते हो तो यहाँ किसका पोल्यूशन होगा? यहाँ होगा पोलन का। पोलन को आप लोग क्या बोलते हो? परागकण। क्या बोलते हो? परागकण। तो यहाँ इतने सारे फूल होते हैं कि उनके जो परागकण होते हैं वो उड़ते हैं किसमें? हवा में, तो उनका भी पोल्यूशन होता है, ठीक। और ये उतना ही खतरनाक होता है जितना धूल होती है, बराबर खतरनाक होता है। सेम चीज अगर आप अमेरिका में जाके देखोगे तो वहां भी कई जगह ऐसी हैं जहां जरूरत से ज्यादा फूल होते हैं और उनके कारण जो पोलन ग्रेन्स होते हैं, जो परागकण होते हैं, उनकी वजह से लोग बीमार हो जाते हैं, ठीक। तो इसका सिंपल सा आंसर क्या है भाई? उत्तराखंड। और आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तिब्बत की सांगपो नदी को भारत में क्या कहा जाता है? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र या सिंधु? जल्दी से बताओ, जल्दी से बताएं भाई, जल्दी से बताएं। बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, बहुत जल्दी से बताएं भाई। तिब्बत की सांगपो नदी भारत में किस नाम से जानी जाती है? इसके अलावा मैं आपको कुछ और बातें बता देता हूं। जैसे हमारे यहां पर आ, क्या है, माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट, इसी को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? इसी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? ये दोनों आपको पता होना चाहिए। जो सांगपो नदी है उसको भारत में किस नाम से जाना जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। ये तीन नाम आपको एग्जैक्ट पता होने चाहिए जो बार बार आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है भाई। काफी लोगों ने एक बहुत बढ़िया आंसर दिया और सिंधु, सिंधु नहीं होगा भाई, सिंधु नहीं होगा, सिंधु नहीं होगा, ब्रह्मपुत्र होगा। वैसे तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप गलत आंसर दोगे, पर ठीक है, कोई बात नहीं, दे दिया तो अब क्या ही कर सकते हैं। तो ब्रह्मपुत्र इसका सही आंसर है। इसके अलावा एक और प्रश्न आप लोगों से जो पूछा जा सकता है वो मैं आपको लगे हाथ बता देता हूं। ब्रह्मपुत्र नदी में एक द्वीप है, काफी बड़ा द्वीप है, उस द्वीप द्वीप का क्या नाम है? तो जहां तक मुझे याद है, अगर आपको याद हो तो आप भी बताओ, जहां तक मुझे याद है उस द्वीप का नाम है मजोली द्वीप, ठीक। क्या नाम है? मजोली द्वीप। इसके अलावा ब्रह्मपुत्र ही एकमात्र ऐसी नदी है जिसमें क्या चलते हैं? शिप चलते हैं। इसके अलावा ब्रह्मपुत्र ही एकमात्र ऐसी नदी है जिसका जो नाम है वो क्या है? वो मेल है।
मेल का मतलब नर है। इसी वजह से जो ब्रह्मपुत्र नदी है इसको नदी ना कह के कई जगह पे क्या बोला जाता है? नद बोला जाता है। नद मतलब जो मेल वर्जन होता है नदी का वो। आई बात समझ में आई तो जल्दी से यस बोलो, फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं। चलिए जी, बहुत बढ़िया, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। भारत में इनमें से, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है? ग्रीन ट्रिब्यूनल या केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड या केंद्रीय जल आयोग या सर्वे ऑफ इंडिया? बताएं जल्दी से। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी मुख्य रूप से प्रदूषण के मापन से संबंधित है? जल्दी से बताएं। हिंदी में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, हाँ ऐसा बोल सकते हो, हिंदी में भी आ सकता है। बताओ जल्दी से बताओ, फिलहाल ये बताओ। सीपीसीबी, हाँ ठीक है भाई, जल्दी से बताएं, बाकी लोग जल्दी से बताएं, मेजोरिटी दिखाओ जल्दी से, क्या कहते हो आप मेजोरिटी में? कुछ लोगों ने कहा इसका आंसर सी होना चाहिए, कुछ लोगों ने कहा बी होना चाहिए, श्वेता ठाकुर ने कहा इसका आंसर सी होना चाहिए, सी आंसर नहीं होगा। और किसने कहा भाई? सैमसंग ने भी कहा सी आंसर होना चाहिए। ओप्पो, वीवो और एमआई कहाँ गायब है भाई? <laughs> चलो ठीक है, तो इसका आंसर सी नहीं होगा, इसका आंसर होगा बी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड इसका सही आंसर होगा। अच्छा, ऐसी गलती आप लोग कैसे कर सकते हो? यहां प्रदूषण लिखा हुआ है, यहां प्रदूषण लिखा हुआ है, ये क्या हंसी मजाक में ये बोला है या कैसे बोला है? वैसे मुझे समझ नहीं आया कि आप लोगों ने सी आंसर बोला क्यों। हो सकता है पहले वालों का दे रहे हो आप अभी तक आंसर, कोई बात नहीं। तो आ, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड जो होता है ये क्या काम करता है? ये दो तरीके के काम करता है। पहला क्या काम करता है? पहले तो ये रूल बनाता है, रूल बनाता है कि आ, किस एरिया में किस हद तक जो पोल्यूशन है वो अलाउड है। इसके अलावा जो रहने वाले एरिया है, मतलब रिहायशी जो क्षेत्र है, उनमें पोल्यूशन को कम रखने के लिए या करने के लिए क्या कदम उठाए जा सकते हैं। जैसे अब एक चीज थी जो आप लोगों से पूछी जाती है कि ध्वनि प्रदूषण जो होता है, ध्वनि प्रदूषण जो होता है वो किस हद तक अलाउड है, कौन से एरिया में, रेसिडेंशियल एरिया में और इंडस्ट्रियल एरिया में।
इन दो एरियाज में किस हद तक अलाउड है। तो अब ये आगे और कैटेगराइज कर दिए जाते हैं। कैसे कैटेगराइज कर दिए जाते हैं? डे नाइट के हिसाब से भी, कि रिहायशी एरिया में दिन में इतना डेसिबल अलाउड है और रात में इतना डेसिबल अलाउड है। सेम उसी तरीके से इंडस्ट्रियल एरिया में डे में इतनी ध्वनि अलाउड है और रात में इतनी अलाउड है। इस तरीके से ये क्या करते हैं, ये रूल बनाते हैं। इसके अलावा उसके बाद अगर इनको पता चलता है भाई कि इतना करने से प्रदूषण जो है नियंत्रित नहीं हो रहा है, तो उसके बदले में क्या कुछ जो कदम है वो उठाए जा सकते हैं, वो भी ये निर्धारित करते हैं। ठीक, अच्छा, इसके अलावा भाई आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए कि AQI क्या होता है, मतलब एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या होता है, और उसमें किस जो AQI है उसमें सेफ में काउंट किया जाएगा, किसमें हैजार्डियस में काउंट किया जाएगा, किसमें पॉइजनस में काउंट किया जाएगा। ठीक है, AQI मैंने बहुत बार डिस्कस कर रखा है, तो आप लोग नॉर्मल सा अगर सर्च करके देखोगे आपको मिल जाएगा। तो ये थी भाई आज की आपकी पूरी क्लास। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को बहुत ही बढ़िया तरीके से समझ में आया होगा। ठीक, अगर फिर भी कोई क्वेश्चन है तो आप लोग पूछ सकते हैं मुझसे। बाकी भाई दो लोग आज ऐसे हैं जो बहुत दिनों के बाद दिखे, जिनमें से एक है ज्योति सोनी और दूसरे कौन थी, वीना दक्ष। ये बहुत बहुत पुराने लोग हैं, मतलब ये मान लो कि जब से मैं यूट्यूब पे हूँ तब से आ, ये ज्वाइन थे। पहले जो सब्सक्राइबर हुआ करते थे, मतलब जो, जो इनिशियल सब्सक्राइबर जिनको बोल सकते हैं, उनमें से एक हैं। और बाकी तो भाई उसके बाद लोग जुड़ते गए, मोटिवेशन मिलता गया, फिर हम भी काम करते रहे, तो तब जाके अब यहाँ तक पहुँचे हैं। हाँ जी प्रियंका जी धन्यवाद। और बाकी भाई अगर किसी को कोई प्रश्न पूछना हो तो आप लोग क्या कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हैं, अपने प्रश्न डाल सकते हैं। और भी मैंने कुछ आप लोगों के लिए सोचा है थोड़ा बहुत कि आज तक मैंने जो YouTube शॉर्ट्स का ऑप्शन दिया है YouTube वालों ने, वो अभी तक मैंने ढंग से यूज़ नहीं किया है। तो मैंने सोचा है कि आप लोग कमेंट सेक्शन में जैसे क्वेश्चन पूछते रहते हो तो उनका आंसर देने के लिए मैं YouTube शॉर्ट्स का इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर हमें ऑप्शन दिया गया है तो क्यों ना उसको इस्तेमाल किया जाए। फॉर एग्जाम्पल मान लो आप कोई भी प्रश्न पूछ पूछते हो तो उस एक क्वेश्चन के लिए एक मिनट में एक्सप्लेन करना बहुत आसान है, टाइम सेविंग होगा, आप लोगों को आपके प्रश्नों के उत्तर भी मिल जाएंगे, हमारा कम्युनिकेशन भी थोड़ा ढंग से हो जाएगा। तो अगर आप लोगों के मन में कोई भी प्रश्न होता है जो आप लोग घर पे बैठ के सॉल्व कर रहे होते हो और आप लोगों को कोई प्रश्न समझ में ना आए, जागो मोहन प्यारे जागो, हम्म तो अगर आप लोगों को कोई चीज़ समझ में ना आए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो। मैं कोशिश करूंगा कि उस एक क्वेश्चन पर एक जो शॉर्ट वीडियो होती है, पता नहीं पंद्रह सेकंड की होती है, कितनी सेकंड की होती है पता नहीं, जो भी है, तो उतनी देर में आप लोगों को वो आंसर मैं बता दूं। इससे आपका भी फायदा है और ठीक है, अपना भी काम आसान हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए जी, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। और ज्योति जी ने बताया कि ये थर्ड सब्सक्राइबर थी। थर्ड भी बहुत ज़्यादा होता है भाई, थर्ड भी बहुत ज़्यादा होता है, मतलब ठीक है। आज कितने हो गए हैं, कुछ अस्सी हज़ार के आसपास पहुंच गए हम। तो अस्सी हज़ार में कोई ऐसा व्यक्ति जो तीसरे नंबर पे खड़ा था, काफ़ी पुराने हो, मतलब ये तो वो लोग हैं जो घर बन रहा था ना तब ईंट रखी जाती है नींव में, उनमें से लोग हैं ये। चलो ठीक है भाई, टेक केयर, गुड बाय, मिलते हैं आप लोगों से कल। तब तक के लिए ध्यान रखो अपना, नोट्स बनाते रहो, और अगर कोई प्रश्न है मन में तो कमेंट सेक्शन में डाल दो, और अगर क्लास पसंद आती है लाइक कर दो, अपने दोस्तों को बताओ, अगर आप पहले हो, मतलब पहली बार देख रहे हो सब्सक्राइब करो। जितना आप फैलाओगे उतना ये जो आपकी फैमिली है Shiksha Sagar की, ये उतना ज़्यादा और फैलेगी। ठीक है, चलिए जी, मिलते हैं आप लोगों से कल।